एक वक्त वो था जब करीना ने कैट को अपनी भावी कहा था यहां तक कि रनबीर और कट्रीना की शादी में मैडम चिकनी चमेनी सौंग में टांस भी करने वाली थी लेकिन अब मैडम कुछ और ही सोचती है जी हां करीना कपूर ने रनबीर और कट्रीना कैफ के रिलेशनशिप पर बोल कर संसनी पैदा कर दी है पता दें कि करीना कपूर खान हाल ही में नेहा धूपिया के वोईस चैट शोओ नोव फिल्टर नेहा में गई थी और उन्होंने वहां जाकर रनबीर कपूर की जंदगी में आकर जा चुकी एक्ट्रिस दीपिका पादकोन और कट्रीना कैफ को लेकर बड़ा बयान दे दिया है शोओ में नेहा ने करीना से पूछा की उनके हिसाब से रनबीर के लिए दीपिका और कट्रीना में से कौन सी बेटर गर्फ्रेंड हो सकती थी करीना ने तुरंत जवाब दिया कोई भी नहीं इतना ही नहीं शोओ में करीना से ये भी पूछा गया कि अगर उन्हें एक अभिनेत्री के तौर पर दीपिका और कट्रीना में से किसी को चुनना हो तो उनकी चॉइस क्या होगी इस पर बेबो ने दीपिका का नाम लिया वैसे करीना को अब ये क्यों लगता है कि रनबीर के लिए कैट और दीपिका में से कोई बहतर गर्फ्रेंड नहीं हो सकती ये तो वहीं बता सकती है लेकिन शायद वो ये भूल गई कि करन जोहर के शोओ में करीना नहीं कैट को भा का जासूस की शूटिंग कर रहे हैं गौरतलब हो कि रनबीर कपूर अभी हाल ही में नेहा धूपिया के स्टॉक शो में आये थे जहां पर उन्होंने कहा था कि कट्रीना ने उनकी जंदगी में अच्छा प्रभाव छोड़ा है और वो उनकी लाइफ की इंपोर्टेंट पर सुन है